ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। मौजूदा मीडिया, मौजूदा जो फ़िलहाल जितने भी चैनल्स, ये इनका क्या किरदार होना चाहिए आज की इस जमहूरियत के अंदर, डेमोक्रेटिक जैसा आपने कहा, तो जो नहीं कर पा रहे तो इसके लिए क्या है और क्या पैगाम देना चाहेंगे आप आज के नौजवानों?
देखिए, एक बात है, एवरी वर्कमैन, वर्कमैन बोले तो काम करने वाला, कोई भी दूसरा दूसरा काम, every workman is fully clothed, मैं बाद में आपको बोलता हूँ, लेकिन a journalist is expose naked every day बोल के एक बात है। उसका मायने ये है कि आप कुछ भी अलग काम करते हो आपको कोई पहचानता नहीं है, लेकिन आप सहाफ़त करते हैं, जर्नलिस्ट हैं, तो हर दिन आपको लोगों के बीच में नंगा होना पड़ेगा। लोग समझ जाएंगे कि आपके इरादे क्या हैं, आपकी लैंग्वेज क्या है, आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं, किसको विरोध कर रहे हैं, ये आप लोग समझ जाएंगे। तो ऐसे ही मौजूदा हालात में हमको कोरोना का एक ही एग्जाम्पल दीजिए आप, बहुत बड़ा उसमें हम नहीं जाएंगे। कोरोना का रिपोर्टिंग आप देखिए, उसमें क्या होना चाहिए था, क्या हुआ, उसमें दो बातें मैं बोलता हूँ आपको। कोरोना एक नई चीज़ है, उसका नाम ही है नॉवेल कोरोना, मतलब नया कोरोना वायरस, लेकिन वो पुराना वायरस से अपना ताल्लुकात रखता है। सार्स और मार्स जो हम बोलते थे, सार्स 2002 में आया था, मार्स 2007 में आया था, अभी ये 2019 में ये आया है। वो तीनों एक ही फैमिली के वायरस हैं, लेकिन सार्स से बहुत से लोग प्रभावित नहीं हुए, मरे नहीं, मार्स से भी ज़्यादा लोग नहीं मरे, लेकिन इससे मर रहे हैं। क्यों? इसलिए किसी ने कहा है उसको बहुत अच्छे अंदाज से कि वो इकोनॉमिक वायरस है। मतलब सार्स कहाँ से आया था? अफ्रीका से आया था। मार्स कहाँ से आया था? उस सऊदी एरिया, गल्फ कंट्रीज में से आया था, और ये चाइना से आया है। सार्स गाय और बछड़ी से आया था, मार्स ऊंट से आया था, और ये वाइल्ड लाइफ से आया है। आजकल हम चाइना पे इतने डिपेंड हो गए हैं कि एक दस रुपए की चीज़ के लिए भी हम चाइना का सामान खरीद रहे हैं। हमारे मार्केट में हमारे सामान से ज़्यादा चाइना का सामान है।
इसलिए जब चाइना दस रुपए की माल देता है, आपको वो भी लेना पड़ेगा, और वो जब वायरस देता है तो वो भी आपको लेना पड़ेगा। हमारी इकोनॉमिक डिपेंडेंस चाइना के ऊपर इतना हो गया है कि हम उसको, उससे दूर नहीं रह सकते, ये बात। दूसरी बात है कि कोरोना के ऊपर बहुत कम रिसर्च हुआ है। दूसरे आप बीमारियों को लेंगे तो ठीक है, जितना भी हुआ है, जितना भी डिस्कवरी हुआ है, रिसर्च हुआ है, उसको लोगों को ले, लोगों तक ले जाने का और लोगों को समझने, लोगों समझे इतनी सरल भाषा में बोलने की कोशिश कोई भी मीडिया नहीं कर रहा है। या तो वो बहुत बहुत मुश्किल लैंग्वेज में बोल रहा है, भाषा में बोल रहा है, या फिर उस चक्कर में नहीं जा रहा है। मीडिया में दो तीन बहुत बड़े गलती किए इसमें। एक, सीनियर सिटीजन जो हैं, जो ज़ईफ़ हैं, जो गरीब है, उसके दिल में एक ऐसा दहशत फैला दिया, ऐसा वो डर गए एक कोरोना की बात सुन के सुन के कि उनके लगता है कि वो कल मर जाएंगे। ये एक बहुत बड़ा, हालांकि मीडिया वाले वायरस के बारे में ज़्यादा नॉलेज दे दे के लोगों की डर को कम करना चाहिए था, लोगों को ज़्यादा प्रिपेयर्डनेस देना चाहिए था, वो नहीं करे। एक दूसरा, बिना वजह उसको धर्म का कलर देके उसको हिंदू मुस्लिम डिवाइड कर दिए। निज़ामुद्दीन मरकज़ में जो मस्जिद में जो लोग गए थे, उन्होंने दूसरों को फैलाया बोल के अफवाह फैला दिए। तीसरा, सरकार जी की जो खामियां थी आज भी हैं, लॉकडाउन एक, दूसरा हेल्थ मैनेजमेंट, उनमें जो मिस्टेक्स थे उनको हमारे मीडिया ने उठाया नहीं। मैं आपको हर एक स्टेज का बोलता हूँ। एक पहला केस हुआ था चाइना में नवंबर में, उसको इन लोगों ने सीरियसली नहीं लिया, ये लोग उस पर चुप रहे। डब्ल्यू एच ओ ने भी उसके ऊपर चुप रहा, चाइना ने भी नहीं बोला। हमारी केंद्र सरकार मार्च ट्वेंटी थर्ड तक चुप रहे। हालांकि हिंदुस्तान में पहला केस हुआ था जनवरी थर्टी, अगर उसी दिन हम इंटरनेशनल एरोप्लेन बंद करते थे तो इतना ये नहीं फैलता था। जनवरी और मार्च के बीच में हिंदुस्तान के बाहर से 20 लाख लोग आए हैं हिंदुस्तान में और उनकी चेकिंग नहीं हुई है, उनको सिर्फ थर्मल चेकिंग हुआ है। थर्मल चेकिंग से कुछ मालूम नहीं होता है क्योंकि नॉन सिम्टमेटिक केस है पॉजिटिव तो आप उसको ऐसे आसानी से पहचान नहीं सकते, उसके लिए आपको थ्रोट स्वैब टेस्ट करना पड़ेगा, वो नहीं करे। दूसरा, स्वीडन आप लीजिए, वहाँ लॉकडाउन ही नहीं है लेकिन वो बहुत कंट्रोल में है।
ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका अप्रैल एंड तक उसमें लॉकडाउन नहीं था। हम लोग साइंटिस्ट की बात नहीं सुने, सिर्फ ऑफिसर्स की बात सुने और बिना वजह लॉकडाउन कर दिए, बहुत गरीबों की ज़िंदगी छीनी गई। तीसरी, अगर आप इतना ही सीरियस हैं लॉकडाउन के बारे में तो पचपनवा दिन आपने शराब की दुकान खोले, वहाँ लोग लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे, कबड्डी खेल रहे थे दुकान के बाहर, उनको लग के वो सब मर जाना चाहिए था, वो नहीं हुआ। तो आपको मालूम था ये इतना सीरियस नहीं है। तीसरी बात, मास्क तैयार करने का या पीपीई तैयार करने का या वेंटिलेटर तैयार करने का स्वदेशी कंपनियों को, इंडियन कंपनियों को ज़्यादा काम देने की काम करना चाहिए था, वो नहीं करे आप। आज भी हमारा टेस्टिंग इंपोर्टेड किट्स के ऊपर हो रहा है, हिंदुस्तान में कोई टेस्टिंग का किट नहीं बन रहा, आज भी नहीं बन रहा है। हालांकि पीपीई हम बना रहे हैं, थोड़ा मास्क हम बन रहे हैं, वेंटिलेटर थोड़ा थोड़ा बन रहा है। वेंटिलेटर में भी नासा का लाइसेंस लेके तीन इंडियन कंपनी बना रही है। हालांकि वेंटिलेटर आसान काम है, एक छोटा सा गांव का छोटा सा इंडस्ट्रियल एरिया में भी उसको कर सकते थे। सेकंड मैं बोलता हूं आपको, कर्नाटक का एग्जाम्पल आप लीजिए। कर्नाटक में आज के हिसाब से 5500 केस हैं, उसमें निज़ामुद्दीन मरकज से कांटेक्ट से फैलने वाले सिर्फ 500 केस हैं। अगर निज़ामुद्दीन की 500 केस हैं और बाकी के 5000 केस हैं, आप किसको गाली देना चाहिए, किसको दोषी ठहराना चाहिए और किसको बोलना चाहिए लेके आपने फैलाया? वो इंटरनेशनल ट्रेड से आया, आप समझिए पहले। चाइना, हम इतना उसके ऊपर डिपेंड हैं चाइना के मार्केट से, इसलिए हम सब चाइना जाते हैं आते हैं और चाइना वाले यहाँ आते हैं जाते हैं, इसलिए वो फैला। दूसरा, यूरोप से हमारे बहुत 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 बड़ी संख्या में हमारे बच्चे आईटी काम करते हैं, यूरोप जाते हैं आते हैं, और टूरिज़्म के लिए बहुत लोग यूरोप जाते हैं आते हैं, उनसे फैला, क्योंकि नॉन सिम्टमेटिक लोगों से बहुत जल्दी फैलता है, आप समझ लीजिए। तीसरी बात, हंड्रेड परसेंट सेंट्रलाइजेशन हो गया। मतलब अगर बेलगाम में कोई केस है, वो टेस्ट सैंपलिंग के लिए आता है, सिर्फ तीन घंटे में उसका टेस्ट हो जाता है। लेकिन वो टेस्ट का रिजल्ट बेलगाम से बेंगलुरु जाता है, बेंगलुरु से दिल्ली जाता है, दिल्ली से वापस बेंगलुरु आता है, बेंगलुरु में उसका अनाउंसमेंट होता है। इतना आपने स्टेट्स को कोई मायने नहीं दिया, सिर्फ उसको सेंट्रल गवर्नमेंट में बना दिया। यह फेडरलिज्म के खिलाफ का मूव है, ये बहुत गलत है। तीसरी चीज़, निज़ामुद्दीन मरकज़ का ही आप एग्जाम्पल लीजिए।
दिल्ली पुलिस ने दिल्ली सिटी कॉरपोरेशन को एक रिपोर्ट दिया कि 3500 लोग निज़ामुद्दीन मरकज़ में हैं, हम बोलने के बाद भी वो नहीं लो नहीं जा रहे हैं बोल के। निज़ामुद्दीन ने तबलीग जमात के <clears throat> जो जिम्मेदार लोग हैं उन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया कि हम तीन लेटर लिख चुके थे उनको, दिल्ली पुलिस को और दिल्ली सिटी कॉरपोरेशन को। इसमें आप फ़र्क समझिए, दिल्ली पुलिस काम करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के नीचे, वो दिल्ली गवर्नमेंट के नीचे काम नहीं करता। दूसरा, Delhi city corporation Delhi state government के नीचे काम करता है। तो ये तीनों लोग, दिल्ली के city corporation, Delhi state government और सेंट्रल गवर्नमेंट, तीनों लोगों ने उन तीन लेटर्स का कोई जवाब नहीं दिया। उन लोगों को शिफ्ट करने का उनको ना तो पास दिया ना व्हीकल पास दिया। तीसरा, मार्च 28 को जब दिल्ली पुलिस और दिल्ली सिटी कॉरपोरेशन के लोग निज़ामुद्दीन मरकज़ पे ऊपर जाके मिले, वहाँ के लोगों को वो घर भेजे। उसके बजाय अगर वो 3000 लोगों को, हालांकि कुछ लोग बोलते हैं कि उस दिन सिर्फ 1000 लोग थे, मान के चलेंगे कि वहाँ 3000 लोग थे, वो 3000 लोगों को आप दिल्ली में क्वारंटाइन करते और उनको गांव जाने नहीं देते, उनको 14 दिन दिल्ली में रखते तो इतना केस नहीं होते थे। तो आपके दिमाग में था कि ये हिंदू मुस्लिम इशू बने, हम उसका <clears throat> सियासती फ़ायदा उठाएं बोल के आपके मन में था, इसलिए आपने ऐसा किया। मान लीजिए वो उन्होंने किया, उन्होंने छक्का मारा, उनका थोड़ा बेनिफिट भी हुआ, ठीक। उसके बाद में क्या हुआ, जब सेकेंड लॉकडाउन और थर्ड लॉकडाउन के टाइम पे आपको फीडबैक मिलने लगा कि ये बिजनेस के खिलाफ है, लोगों की बर्बादी हो रहा है, इकोनॉमी डैमेज हो रहा है, जीडीपी कम हो रहा है, तो आपको ये लगने लगा कि हम उसको बंद करेंगे, हम उसको खोलेंगे। तो आपने क्या किया, इंटरस्टेट ट्रांसपोर्ट आपने अलाउ किया, ट्रेन्स आपने शुरू किए, बस शुरू करने के इजाज़त दे दी। आपकी हालत ऐसी थी कि आपके पास मजदूर के लिए कोई स्पेशल प्लान नहीं था। फॉर एग्जांपल, कर्नाटका गवर्नमेंट में केएसआरटीसी बस में एक आदमी को तीन गुना टिकट दिए, क्योंकि आधा लोग जाने वाले और वापस वो खाली आएगा बोल के एक ही मजदूर के पास आप तीन टिकट का पैसा वसूल करें। तीन दिन के बाद जब लोग चिल्लाने लगे तो आपने उनको फ्री भेज दिया। दूसरा, हिंदुस्तान इतनी बड़ी मुल्क है, यहाँ लोग तीन हज़ार चार हज़ार किलोमीटर जाके अपना काम करते हैं। एक आदमी जो काम के लिए दूसरे स्टेट आया हो, वो वापस जाने के लिए अपना ही एक सिस्टम उसको हो बोल के आप सोचे नहीं।
बहुत से लोग, हज़ारों की संख्या में लोग चलते गए, कुछ लोग तीन हज़ार किलोमीटर, चार हज़ार किलोमीटर तक चलते गए। कुछ लोग मर गए, कुछ लोग अपने गांव नहीं पाए, जा नहीं पाए, कुछ लोग अपने प्यारे लोगों को खो के अपने गांव पहुंचे। अब कोई आदमी तीन हज़ार किलोमीटर चल के जाता है, क्या वो आसानी से वापस आता है नौकरी ढूंढने के लिए? अगर उतना होने के बाद भी अगर वो वापस आता है तो उसको इतना बुरा लगेगा अपने सरकार के बारे में, अपने ज़िंदगी के बारे में, कि वो खुद को खुशी करने का सोचेगा या अपने बाल बच्चों को उसकी परवरिश के लिए कुछ तो काम करेगा। तीसरा, रेलवे डिपार्टमेंट जो एक ही ट्रेन नहीं चला रही थी साठ दिनों से, चालीस ट्रेन भटक गए, वो जहाँ जाना चाहिए था वो वहाँ नहीं गए और अस्सी लोग ट्रेन में मर गए, एक सौ तीस बच्चे पैदा हो गए ट्रेन में। तो ये ट्रेन का जो मिसमैनेजमेंट है ये भी एक अलग कहानी। और फाइनली हेल्थ मैनेजमेंट, पहले आप क्या करें, कंटेनमेंट जोन को ही लीजिए आप। पहले तीन किलोमीटर का कंसेंट्रिक सर्कल कंटेनमेंट जोन होता था, उसके बाद बाहर दो किलोमीटर का बफर जोन होता था, दोनों कंसेंट्रिक सर्कल होता था, मतलब एक ही मरकज से, केंद्र से बाजू में घुमा घुमा के पाँच सौ पाँच किलोमीटर का होता था। लेकिन आते आते उसको घटा के 100 मीटर का कंटेनमेंट जोन बनाए। अभी कल एक नया कानून आया है कि जिस घर में पॉजिटिव हो सिर्फ वो घर कंटेनमेंट जोन है। तो लोगों को लगने लगेगा कि आप पेशेंट के ऊपर नहीं जा रहे हैं, पेशेंट के धर्म के ऊपर कानून डिसाइड करते हैं। दूसरा, क्वारंटाइन की रूल्स को आप देखिए, पहले होता था तीस हफ्ता, ट्वेंटी वन डेज का क्वारंटाइन, बाद में फोर्टीन डेज का हुआ, बाद में सात दिन का हुआ, अभी सात दिन का इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन और चौदह दिन का घर का क्वारंटाइन बोल के कानून आया है। और एक एक स्टेट में एक एक अंदाज का कानून चलता है। फॉर एग्जाम्पल, तेलंगाना में बॉर्डर चेक पोस्ट ही नहीं है, कोई भी जा सकता है, कोई भी आ सकता है। लेकिन कर्नाटक में इतनी सख्ती से बॉर्डर चेक पोस्ट खोले जाते हैं कि सेवा सिंधु में अगर आपका रजिस्ट्रेशन है तो आप जा सकते हैं, लेकिन सेवा सिंधु का रजिस्ट्रेशन डीसी रोक सकता है। चौदह मई को जो लोग हासन और मंड्या के लोग निपाणी में पाए गए थे, जो महाराष्ट्र से आ रहे थे, वो ग्यारह मई को उन्होंने सेवा सिंधु में अपना नाम डाला था। चार दिन बाद भी वो क्लियर नहीं हुआ था, हालांकि वो एक मिनट में क्लियर होना चाहिए। दो सौ लोगों को, एक सौ नब्बे लोगों को चीफ मिनिस्टर ने स्पेशल पास देके छुड़वा दिया उस दिन। एक तीसरा, डेड बॉडी, जब कोई मरता है वो अपने गांव लेने के लिए कोई जाता है तो उसको बॉर्डर पे रोका जाता है।
ये बॉर्डर पे रोकने का जो चक्कर है वो अलग अलग कानून है उसके, एक स्टेट में अलग है, दूसरे स्टेट में अलग है। तीसरा, अगर आप चल के आते हैं, रास्ते में बस में आते हैं, कार में आते हैं, आपको अलग कानून है। आप ट्रेन में आते हैं तो अलग कानून है, आप प्लेन में आते हैं तो अलग कानून है। तो ये कौन देख रहा है? ये कोई जानबूझ के कर रहा है या सब समझ के कर रहे हैं या बिना समझ के कर रहे हैं? और ये लोगों में डिस्कशन क्या हो रहा है? और इतना होने के बाद भी वो कोरोना वायरस सब लोगों के, सब धर्म के लोगों में आने के बाद भी आज भी कर्नाटक की एक फॉर्मर मिनिस्टर और एमपी बोलती है कि वो निज़ामुद्दीन से फैला। अगर आपको इतना भी सिंपल लॉजिक समझ में नहीं आता है कि 500 से बड़ा 5000 है, तो ये मतलब ऐसी चीज़ें मीडिया में डिस्कशन होना चाहिए। देखिए, आप कोई रीजनल मीडिया में, या वो कन्नड़ा हो या हिंदी हो, वायरस साइंटिस्ट को बुला के डिस्कशन आज तक कोई नहीं करा, सिर्फ डॉक्टर से डिस्कशन हुई। वायरस को समझने के लिए वायरोलॉजी जो पढ़ा है उस, उसको बुलाना चाहिए। मैं आपको एक सिंपल बात बोलता हूँ, अगर आपको कोई एक बॉटल पानी में कोरोना वायरस डाल के देंगे, आप उसको पी लेंगे तो आपको कुछ नहीं होगा। अगर आप वो वायरस आपके नाक से अंदर जाएगा और यहाँ लंग्स में उतर जाएगा, फेफड़े में, तब आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। ये ऐसी छोटे चीज़ समझाने के लिए कोई टीवी चैनल ने कोशिश नहीं किया। यही मेरे ख्याल से टीवी चैनल्स का सबसे बड़ी गलती है और वीकनेस है। और इनसे बड़ा गलती तो सोशल मीडिया वाले कर रहे हैं। मेडिकल एडवाइस कुछ भी देते हैं जो आप जो टेस्ट नहीं करते, और एजेंसी मतलब अपनी दिमाग नहीं लगाते उसको, क्या ये ठीक है सच है बोलने का, और दूसरा आदमी उसको चेक नहीं करता, एक ही आदमी के हाथ से वो निकल जाता है, दस लोगों को फॉरवर्ड होता है और उसका कोई कानूनी कार्रवाई उसके ऊपर नहीं हो रहा है। व्हाट्सएप के मैसेजेस के हिसाब से लोगों को लोगों ने मारा है, बच्चे चोरी करने वाले बोल के पचास छः साठ लोगों की यहाँ जान गई है हिंदुस्तान में। भाई भाइयों के बीच झगड़ा हुआ है, गांव गांव के बीच झगड़ा हुआ है, धर्म धर्म के, जाति जाति के बीच झगड़ा इन्होंने सोशल मीडिया ने लगाया है। आज भी सोशल मीडिया के खिलाफ एक अच्छा कानून हिंदुस्तान में नहीं है। जो साइबर सिक्योरिटी एक्ट है या फिर IT act है, उसको बहुत सख्ती से लगा <clears throat> लगाने का किसी ने सोचा नहीं है, उसको लागू किसी ने नहीं किया है। और आजकल क्या हो रहा है, क्योंकि सोशल मीडिया नया है, लोगों के हाथ में वो उनकी ऐसा लगता है कि उनकी आज़ादी है, वो उस आज़ादी को वो लोग गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। वो थोड़ा उनको समझ में आ जाएगा, लेकिन उसके लिए वक्त लगेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया ऋषिकेश भाई, आप आए यहाँ पर। एक आखिरी पैगाम हमारे दर्शकों को, हमारे न्यूज़ चैनल देखने वालों को।
देखिए, मीडिया अलग अलग टाइप का होता है अलग अलग फॉर्मेट का होता है अलग अलग लोगों तक पहुंचता है। तो हमको समझना चाहिए कि एक टाइप का मीडिया का क्या काम है, दूसरे टाइप के वो कैसा फ़र्क महसूस करना चाहिए हमको। एक नेशनल, इंटरनेशनल, नेशनल मीडिया होता है, एक स्टेट मीडिया होता है, रीजनल मीडिया होता है, और उसमें भी सोशली डिफरेंट मीडिया हम जो बोलते हैं, मतलब कम्युनिटी रेडियो जैसा मॉडल है अमेरिका और यूरोप में, वैसा आजकल नए मीडिया आने से, इंटरनेट मीडिया आने से, न्यूज़ पोर्टल्स और न्यूज़ चैनल्स, इंटरनेट चैनल्स जो बहुत ऐसे बहुत बड़े पैमाने खुल पे खुले हैं, वो कोई फोकस लेके काम करते हैं। फॉर एग्जांपल ना मैं आपको बोलता हूँ, मदर जोन्स बोल के एक वेबसाइट है अमेरिका में, जो सिर्फ सरकारी स्कूलों के बारे में काम करती है। एक स्लेट बोल के अमेरिका में वेबसाइट है जो सिर्फ वाइट हाउस पॉलिटिक्स की काम करती है। गार्डियन का जो दूसरे दूसरे वेबसाइट हैं, एक सिर्फ म्यूज़िक के बारे में है। ऐसा माइनॉरिटी इश्यूज़ के लिए भी अपने अपने दूसरे दूसरे टाइप के मीडियाज़ हैं, अपने अपने पोर्टल्स हैं, वीडियो मीडिया हैं। हमारे बेलगाम में ITTEHAD NEWS channel minority issues को उठाने का, उनके बारे में डिस्कस करने का, वो जिस मसाइल को वो लोग फेस कर रहे हैं उनका हल कैसा है, वो सरकार की गिनती में है कि नहीं है, उसका लीडर जो माइनॉरिटी का लीडर है उसका क्या काम है, वो सिर्फ लोगों से इज्जत कमाने के लिए बैठा है, सरकार का बेनिफिट लेने के लिए बैठा है, या लोगों के काम करने के लिए बैठा है। तो ये माइनॉरिटी लीडरशिप क्या है और माइनॉरिटी के सामने क्या इश्यूज़ हैं, माइनॉरिटी का एजुकेशन की क्या इशू है, हाउसिंग का क्या इशू है, तिजारत का क्या इशू है, प्रोफेशनल नौकरीज में वो क्या इश्यूज फेस करते हैं, जुडिशियल सिस्टम में मतलब कितने जजेस हैं, कितने लॉयर्स हैं, लीगल एजुकेशन कैसा है, मेडिसिन एजुकेशन कैसा है, इंजीनियरिंग एजुकेशन कैसा है, ऐसे इश्यूज़ को डिस्कस करने के लिए एक प्लेटफॉर्म यहाँ बना है। मैं मानता हूँ कि बहुत से लोगों को इसमें एंगेज होना चाहिए, इसको देखने चाहिए, डिस्कशन होना चाहिए और पार्टिसिपेट करना का, करना, करना चाहिए, क्योंकि हर मीडिया तब बढ़ेगा, हर मीडिया तब मीनिंगफुल हो जाएगा जब यहाँ पब्लिक पार्टिसिपेशन हो, जिसके लिए वो बना है वो लोग उसमें इन्वॉल्व हों, एंगेज हों और अपने अपने कंट्रीब्यूशन देते रहेंगे। Different different intellectual contribution, moral support, कुछ भी हो, सब्सक्रिप्शन, ये हुआ तो ये बहुत बड़ा स्ट्रांग मीडिया होकर उभरेगा और लोगों का प्रॉब्लम हल करने के लिए कोई काम आएगा। पैगाम इत्तेहाद न्यूज़पेपर है और इत्तेहाद का न्यूज़ चैनल है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब ऋषिकेश बहादुर देसाई, जो सहाफ़त की दुनिया में एक काफ़ी मारूफ शख्सियत है, जिन्होंने बहुत खुलकर मुख्तलिफ़ मौज़ूओं पर उन्होंने अपने ख़यालात का बेबाकी के साथ इजहार किया। इसके बाद जो अगले हफ्ते हम एक और नए मेहमान के साथ इसी तरह से रूबरू के अंदर हम एक नए मेहमान के साथ फिर से हम गुफ्तगू करते आपको दिखाई देंगे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।